हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Apple की तरफ से iOS 16.4 का RC बिल्ड निकल कर आ चुका है। इस अपडेट में आप लोगों को क्या कुछ चीज़ें देखने को मिल जाती हैं वो मैं आपको बताऊंगा। ये अपडेट आपको पाँच दशमलव तीन जी बी के आसपास का देखने को मिल जाता है, क्योंकि beta one, beta two, beta three, beta four आने के कारण से जो कुछ भी बग होते हैं उसके कारण से ये फुल साइज अपडेट का एक पैकेज आपको दिया जाता है, जिससे कि अगर कुछ बग हो तो वो यहाँ पर सभी कुछ रिमूव हो जाए। इस कारण से ये आपको इतने बड़े साइज के साथ में RC बिल्ड देखने को मिल जाता है। इसके बाद स्टेबल बिल्ड है वो आपको जल्द ही देखने को मिलेगा। अगर RC बिल्ड का कोई ए या बी पार्ट नहीं आया तो आपको हो सकता है कि इस महीने की 27 तारीख तक के अंदर देखने को मिल जाए लेटेस्ट अपडेट जो है स्टेबल का। इस अपडेट के अंदर आप लोगों को काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिल जाती हैं जो कि मैंने अपने नोट्स में लिख कर के रखी हुई हैं। मैं यहाँ पर कुछ ही चीज़ें आपको बताने वाला हूँ और बाकी की चीज़ें आपको जब बताऊँगा जब इसका स्टेबल बिल्ड कम्प्लीटली आ जाएगा, क्योंकि सारा कुछ मामला वही से जुड़ा हुआ है, तो उसी में मैं आपको सब कुछ मेंशन कर दूंगा। ये सब कुछ RC बिल्ड के रूप में रिलीज़ किया है। इस अपडेट का build number two zero E two four six देखने को मिल जाता है। इसके अंदर the update includes improvements and bug fixes show कर रहा है। इसके अलावा और कुछ भी चेंज लॉग मेरे में मेंशन नहीं कर रहा है। सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर भी आप देख सकते हैं यहाँ पर iOS 16 का जो पब्लिक बीटा अपडेट है वो यहाँ पर दिया गया है Apple की तरफ से। तो इसमें ये जो अपडेट है मुझे आया था, इसके अंदर कोई भी चेंज लॉग शो नहीं करता है। जो भी डेवलपर प्रोफाइल को इंस्टॉल करते हैं उनको इसका चेंज लॉग मेंशन करता है, मुझे यहाँ पर मेंशन नहीं कर रहा है। इस अपडेट की बीटा प्रोफाइल आपको अनइंस्टॉल करनी चाहिए क्या, तो आपको मैं बता दूं बीटा प्रोफाइल अगर आपके डिवाइस पर इंस्टॉल्ड है तो आपको इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है। इसका एक और बिल्ड आएगा जो कि 27 तारीख को आपको देखने को मिलेगा, उसमें ये चीज़ ऑटोमेटिक आपकी रिमूव हो जाएगी। आपको यहाँ पर बीटा प्रोफाइल को अनइंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस अपडेट में मॉडर्न फर्मवेयर को अपडेट नहीं किया गया है, 2.55 ही मॉडर्न फर्मवेयर देखने को मिल रही है। साथ में जो नए फीचर्स हैं उनके बारे में बात करूँ तो इसमें यहाँ पर कुछ नए इमोजीज ऐड किए गए हैं जो कि आप अपने मैसेज सेंड करते हैं उस समय ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर नोट्स वगैरह बनाते हैं उसमें भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये जो नए इमोजीज हैं वो आपको कुछ 21 देखने को मिल जाते हैं। साथ में जब आप किसी को भी कॉल करते हैं तो उस दौरान जो माइक की सेटिंग्स आती हैं ऊपर से, उसके अंदर दो ऑप्शंस ऐड किए गए हैं। पहले आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलता था, लेकिन अब वॉइस आइसोलेशन और वाइड स्पेक्ट्रम देखने को मिल जाता है। वॉइस आइसोलेशन में आपकी ही वॉइस केवल आपके तरफ से जाएगी और बाकी की जो भी नॉइजेस हैं वो यहाँ पर नॉइज़ कैंसिलेशन का काम करेंगी। वाइड स्पेक्ट्रम में आपकी जो वॉइस है वो कम जाएगी और जो आसपास का शोर शराबा है वो ज़्यादा जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर Apple ने फिर से ला दी है। पहले ये चीज़ केवल आपको देखने को मिलती थी नॉइज़ कैंसलेशन के रूप में। इस फीचर का यूज आप डायरेक्ट कॉल करते समय फेस टाइम पर, साथ में व्हाट्सएप के द्वारा अगर आप कॉल करते हैं उसमें भी आप इस फीचर्स का यूज कर सकते हैं। साथ में बुक एप्लीकेशन जो देखने को मिलता है Apple का, उसके अंदर भी आपको एक नई चीज़ देखने को मिल जाती है। जब भी आप बुक रीड कर रहे होते हैं तो उसके जो पेजेस हैं वो केवल आपको सिंपल देखने को मिलते हैं, लेकिन मेरा जो पेज है वो आपको बिल्कुल रियलिस्टिक बुक की तरह देखने को लग रहा है। तो ये कैसे कर सकते हैं आप, इसके लिए सिंपल से आपको इस जगह पर टैप करना है, थीम एंड सेटिंग पर जाना है और यहाँ पर Apple ने ऐड किया है। पहले आपका कुछ इस तरीके से था, यहाँ पर सिंपल से पेज पलटते थे, लेकिन यहाँ पर एक ऑप्शन है, इसको आपको पहले ऑफ करना होगा, उसके बाद यहाँ पर टैप करना होगा। स्लाइड और नन का ऑप्शन पहले से अवेलेबल था, अब आप यहाँ पर जो कैल है वो भी कर सकते हैं और ये रियलिस्टिक बिल्कुल ही लगता है कि जैसे कि आप वास्तविक में किताब के पन्ने पलट रहे हों। बुक्स के अंदर ये जो एनिमेशन है वो Apple ने डाला है। साथ में और भी चीज़ें Apple ने ऐड की हैं जो कि मैंने इसके अंदर लिख कर रखी हैं, जैसे कि वेबकिट। वेबकिट के अंदर इन्होंने वेब पुश ऐप का फीचर जारी किया है। जैसे कि आप ट्विटर वगैरह एप्लीकेशन को ऐप स्टोर से डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं तो उसका शॉर्टकट आप बना सकते हैं सफारी ब्राउज़र में जाकर के, और उसको आप डायरेक्ट यूज़ कर पाएंगे बिल्कुल ही सेम एप्लीकेशन की तरह। उसके नोटिफिकेशन भी आपको आते हैं और ये सपोर्ट करता है स्क्रीन टाइम के फोकस को। यहाँ पर ऐप लिमिट का भी आप यूज कर सकते हैं। ये सबको चीज़ें इसमें देखने को मिल जाती हैं। साथ में यहाँ पर और भी चीज़ें जो हैं Apple ने लाई हैं उन सब के बारे में मैं बात करूंगा आपसे स्टेबल बिल्ड के अंदर में। फिलहाल में आपको यही कुछ जानकारी मैं यहाँ पर दे रहा था। अब मैं बात करूँ यहाँ पर इसके अंदर स्टोरेज का जो बग था वो फिक्स हुआ है या फिर नहीं। तो स्टोरेज बग मुझे अभी भी देखने को लग रहा है। अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ iPhone स्टोरेज पर टैप करता हूँ, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो लोडिंग में थोड़ा सा समय लेता है, लेकिन इसका मैं यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो स्किप कर दे रहा हूँ। तो थोड़ा सा वीडियो स्किप करने के बाद यहाँ पर कैलकुलेशन जो है कंप्लीट हो चुकी है। नीचे की तरफ जाता हूँ और आपको अगर दिखाता हूँ सिस्टम के अंदर, तो यहाँ पर सिस्टम डेटा शो कर रहा है मेरा तीन सौ अट्ठावन दशमलव सात एम बी। तो यहाँ पर स्टोरेज ये काफ़ी ज़्यादा कम शो कर रहा है, लेकिन ये कभी-कभी यहाँ पर एरर भी शो कर देता है और यहाँ पर एक बाइट लिखा हुआ आता है या फिर जीरो बाइट लिखा हुआ आता है। तो ऐसा एरर अभी भी इसमें देखने को मिल रहा है। बाकी का iOS जो वर्जन है उसने यहाँ पर nine point six one G B data जो है वो कवर किया हुआ है। इसी के साथ बैटरी की मैं बात करूं तो यहाँ पर बैटरी भी मुझे काफ़ी ज़्यादा इस अपडेट पर सही देखने को मिली RC बिल्ड पर। इससे अब पिछला जो अपडेट आया था बीटा फोर, लगभग दो दिन पहले ही, दो दिन पहले मैंने जब उसको अपडेट किया था वहाँ पर बैटरी काफ़ी ज़्यादा ड्रेन हो रही थी, लेकिन इस अपडेट पर मुझे बैटरी काफ़ी ज़्यादा सही मिल रही है और अभी भी मेरे डिवाइस की बैटरी हेल्थ हंड्रेड परसेंट है। आप यहाँ पर क्लीन एनर्जी चार्जिंग के फीचर्स को देख रहे हैं, इसे कैसे इनेबल करते हैं इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई हुई है, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी। और Apple की तरफ से Apple क्लासिक म्यूजिक आने वाला है और भी यहाँ पर चीज़ें जो लाई गई हैं Apple की तरफ से, सबके बारे में मैं आपसे उसी अपडेट में बात करूंगा। फिलहाल में आज की वीडियो में कुछ इतना ही, मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।